बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं anushy kitchen। आज हम बनाएंगे bread और सेवइयों से झटपट तैयार होने वाली रेसिपी। इसके लिए चाहिए होंगी हमें सेवइयाँ, चीनी, घी, बादाम, milk powder, coconut, sugar, दूध, दो से तीन bread. अब एक बाउल में दो से तीन bread लें, दूध डालें उसमें और उसको थोड़ा सा मिक्स कर लें। अब इसमें ऐड करें शुगर और साथ ही ऐड कर दें मिल्क पाउडर। इन सब चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर तो और ज़रूरत हो तो थोड़ा सा दूध और डाल देंगे। इस तरह अब चम्मच से थोड़ा सा हिला लें। अब हाथ से अच्छी तरह उसको मिक्स कर लें ताकि उसकी अच्छी सी बॉल्स बन जाएं। उसका मिक्सचर अच्छे से तैयार कर लें। ये देखें, इस तरह मिक्सचर अच्छे से हो गया तैयार। अब इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना लें। देखें, इस तरह सारी बॉल्स बना के एक डिश में रख लें। अब इन बॉल्स को एक फ्राई पैन में oil डाल के उसको जब oil थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो उसमें हम जो तैयार की हुई बॉल्स हैं उनको फ्राई कर लेंगे। उनका अच्छा सा कलर आ जाएगा जब। देखिए, एक साइड से थोड़ी थोड़ी हो गई हैं तैयार, उनको पलट दें। हमारी बॉल्स तैयार हैं। अब हम सेवइयाँ तैयार करेंगे। उसके लिए थोड़ा सा oil लेंगे, एक पैकेट या जितनी भी आपको रिक्वायर हो आप सेवइयाँ डालें और उनको फ्राई कर लें। उनका गोल्डन कलर जब आ जाएगा तो आप वो डन हो जाएंगी। ये देखिए, इसका प्यारा सा कलर आ गया है। अब इसमें हमने जो दूध था वो एक लीटर वो डाल दें। उसको इस तरह हिलाते रहें, साथ ही चीनी भी डाल दें। ये देखिए, इस तरह बस साथ साथ हिलाते रहें। जब उसमें बॉयल आ जाएगा उसके एक दफ़ा चम्मच से हिला दें और उसमें जो हमने पहले से तैयार की हुई बॉल्स हैं वो सारी उसमें डाल दें। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता सारी बॉल्स अंदर डाल के उनको फिर हम अच्छे से हिला लेंगे। जब बॉल जो है ना वो सॉफ्ट हो जाएंगी, उसके अंदर अच्छी तरह पक जाएंगी, तब हमारी जो है ना सेवइयाँ तैयार हो जाएंगी। अब उनको हम एक डिश में डाल लेंगे, ये देखें, और उसको ऊपर अच्छे से तरीके से गार्निश कर लेंगे। अब हमारा dessert तैयार है। इसी तरह की मोर वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।